शिव पुराण कथा। भगवान नारायण जब जल में शयन कर रहे थे तभी उनकी नाभि से एक सुंदर एवं विशाल कमल प्रकट हुआ। उस कमल में ब्रह्मा जी उत्पन्न हुए। माया के वश में होने के कारण ब्रह्मा जी अपनी उत्पत्ति के कारण को नहीं जान सके। चारों ओर उन्हें जल ही जल दिखाई पड़ा। तब आकाशवाणी हुई, तपस्या करो, तपस्या करो। बारह वर्षों तक तपस्या करने के पश्चात भगवान विष्णु के चतुर्भुज रूप में उन्हें दर्शन दिया और कहा, मैंने तुम्हें सत्वगुण से निर्माण किया है, लेकिन मायावश ब्रह्मा जी विष्णु जी के स्वरूप को न जानकर उनसे युद्ध करने लगे। तब दोनों के विवाद को शांत करने के लिए एक अद्भुत ज्योतिर्लिंग का आविर्भाव हुआ। दोनों बड़े आश्चर्य के साथ इस ज्योतिर्लिंग को देखते रहे और इसका स्वरूप जानने के लिए ब्रह्मा हंस स्वरूप बनकर ऊपर की ओर, विष्णु वाराह स्वरूप धारण कर नीचे की ओर गए, लेकिन दोनों ही ज्योतिर्लिंग के आदि अंत का पता नहीं कर सके। इस प्रकार सौ वर्ष बीत गए। इसके पश्चात ज्योतिर्लिंग से उन्हें ओकार शब्द का नाद सुनाई पड़ा और पंचमुखी एक मूर्ति दिखाई पड़ी। ये ही शिव थे। ब्रह्मा और विष्णु ने उन्हें प्रणाम किया। तब शिव ने कहा कि तुम दोनों मेरे ही अंश से उत्पन्न हुए हो और ब्रह्मा को सृष्टि की रचना एवं विष्णु को सृष्टि का पालन करने की ज़िम्मेदारी प्रदान की। शिव पुराण में चौबीस हज़ार श्लोक हैं। इनमें तारकासुर वध, मदन दाह, पार्वती की तपस्या, शिव पार्वती विवाह, कार्तिकेय का जन्म, त्रिपुर का वध, केतकी के पुष्प शिव पूजा में निषेध, रावण की शिव भक्ति शिव भक्ति आदि प्रसंग वर्णित है। जय महादेव, हर हर शिव शंकर।